मुंबई पोर्ट एटोरेटी के किराएदारों को केंद्रिय बंदरगा मंत्री अर्बानन सोनोवाल से मुलाकत के बाद उमिद के किरन दिखी मंत्री ने उन्हें 15 दिनों में नया प्रस्ताव पेश करने को कहा जो किराएदारे अधिकारों को लेकर 1994 में हुए समझाता फार्मुले के अनुरूप हो यह फैसला कुलाबा से वडाला तक शर्ग 10% आबादी को उमिद की किरन दिखाता है किराएदारों को किस बात ने परिशान किया है किराएदा सारवजनिक परिसर बेदखली अधिनियम 1971 के दुरूप योग से निराश है जिसका मुल उद्देश्य सरकारी अवसाओं में समय से अधिक समय तक रहने वाले सरकारी करमचारियों को बेदखल करना था इसके बजाए उनका कहना है कि इस अन्याय पूर्ण तरीके से कमजोर किराएदारों पर थोपा गया है पटों का नवनी करन न होना खली की व्यापक करवाई नितिकत निश्क्रियता जिसका अर्थ है किराएदारों के लिए भूमी रुपांदरन योजना माफी या पूर्ण विकास योजना को रोकना कानूनी उत्तराधिकारियों को भुकंडों का अस्तांतरन करना पटे के किराये में भारी भुद्धी और अनुचित मांग करना राज्य के किराया नियांतरन कानून को मान्यता न देना मुंबई पोर्ट अथरोटी S.B.P.H.G. से पहले मुंबई पोर्ट्रस के नाम से जाना जाता था के 5 लाज से अधि किरायदारों को उमिद है कि किरायदारी अधिकारों और नविनी करन को लेकर उनकी लंबी लड़ाई का समादा निकलेगा इनके जवाब में मंत्री ने उने किरायदारी अधिकारों को लेकर 1994 में तै किये गए समझाता फॉमूले की तर्ज पर 15 दिनों में एक नया प्रस्ताव पेश करने को कहा यह नीने कोलाबा से वडाला तक शेयर की 10% आबादी को आशा प्रदान करता है अईयर को आप पर gotने को आप जयारी ने जया को आपिकार पी तर्ज जएर भाला तर्ज जया वराला तक शेर प्रदान करता है